इस दुनिया में अजीबोगरीब चीज़ों की कोई कमी नहीं है। कई जगहों पर तो ऐसी चीज़ें देखने को मिलती हैं जिसे देखकर आपको ज़रूर से हैरानी हुई होगी, लेकिन जो आज हम आपको बताने जा रहे हैं आप इस बात पर यकीन भी नहीं कर पाओगे। दोस्तों, क्या आपने कभी ऐसा सुना है कि किसी गांव के लोग बिना कपड़ों के रहते हैं? आपको ज़रूर ये जानकर हैरानी होगी कि ब्रिटेन के हर्टफोर्डशायर में एक गाँव है जिसका नाम है Speilplatz और यहाँ पर लगभग 85 सालों से लोग बिना कपड़ों के ही रहते हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि इन लोगों के पास पैसे नहीं होंगे या फिर ये लोग बहुत ही ज़्यादा गरीब होंगे, इसलिए इन लोगों को बिना कपड़ों के ही रहना पड़ता होगा। लेकिन ये बात बिल्कुल नहीं है कि यहाँ के लोगों के पास पैसे नहीं हैं या फिर ये पढ़े लिखे नहीं हैं। पढ़े लिखे और पैसे होने के बावजूद भी यहाँ के लोग बिना कपड़ों के ही रहते हैं। इस गाँव में बच्चे, बूढ़े, महिला और पुरुष भी बिना कपड़ों के ही रहते हैं। आपको ये सुनकर ज़रूर अजीब लग रहा होगा कि ऐसे कैसे हो सकता है, लेकिन इस गांव के लोगों के लिए ये तो बस एक नॉर्मल सी बात है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस गांव की खोज 1929 में इसुल्ट रिचर्डसन ने की थी और जब उन्होंने इस गांव की खोज की तो ये फैसला किया था कि वे चकाचौंध की दुनिया से दूर इस गांव में अपना जीवन बिताएं। और इस गांव में स्विमिंग पूल, पब और क्लब भी हैं। सिर्फ यहां के लोगों को ही नहीं बल्कि जो लोग इस गांव को देखने आते हैं उन्हें भी इन रूल्स को फॉलो करना पड़ता है और उन्हें भी सबसे पहले अपने कपड़ों को उतारना पड़ता है। इस गांव में बिना कपड़ों के घूमना एक आम बात है। यहाँ के लोग अपने डेली का काम भी बिना कपड़ों के ही करते हैं। पहले तो ये बात किसी को भी पता नहीं थी कि यहाँ के लोग न्यूड रहते हैं, लेकिन जब एक टूरिस्ट ने यहाँ आकर पिक्चर्स ली और सोशल मीडिया पर अपलोड करी तब जाकर लोगों को इस बात का पता चला और इस गांव की खबर पूरी दुनिया में फैल गई। यहाँ के लोग जब कोई सामान लेने के लिए बाहर जाते हैं तो कपड़े पहन लेते हैं और वहां से वापस आते ही सब बिना कपड़ों के हो जाते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि क्या यहाँ के लोग ठंड में भी बिना कपड़ों के ही रहते हैं? दोस्तों, इस गांव में जब ज़्यादा ठंड पड़ती है तो तब इन्हें कपड़े पहनने की आज़ादी है, या फिर किसी और वजह से किसी को कपड़े पहनने का मन करे तो वो कपड़े पहन सकता है। यहाँ के लोग आपस में भी मिलजुल कर ही रहते हैं, उन्हें इस बात से बिल्कुल भी परेशानी नहीं होती कि वो बिना कपड़ों के हैं। फिलहाल चाहे कुछ भी हो, लेकिन ये कहना गलत नहीं होगा कि परंपरा के तहत ही सही, लेकिन ब्रिटेन के Speilplatz गांव के लोग जिस तरह से आज भी रहते हैं वो आम लोगों के लिए हैरानी वाली बात ही है। तो दोस्तों, आप इस गांव के बारे में क्या कहना चाहेंगे comment करके ज़रूर बताएं और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।